आप सबको टेकुड आईटिय यूट्यूब चैनल में स्वागत हैं आज हम फाइल के बारे में जानेंगे सबसे पहले हम जानेंगे कि फाइल डिफरेंट टाइप्च ऑफाइल फाइल कितने परकार के लिए यहां मेरे पास अभी पास परक्यार की फाइल एबलेबूल है जिसमें एक फ्लेट फाइल है सिंगल कट में एक हाफ रांड फाइल है उसके बाद एक ट्रेंगलर फाइल है उसके बाद एक रॉफ डवल कट फाइल और एक चरकोन फाइल जिसको हम कोना उना फिनिस करने बनाते हैं सबसे पहले हम हाफ राउंड फाइल के बारे हम जाएं हाफ राउंड जहां हमको यू अकार का जोब बनाना करता है वहाँ पे हाफ राउंड का यूच करते हैं और रॉफ फिनिस के लिए हम फ्लैट फाइल का यूज़ करते हैं जो single cut में हो उसके बाद जहाँ हमको भी type की job बनाना होता है वहाँ पे तरिकोन फाईल का इस्तेवाल करते हैं उसके बाद आता है double cut double cut यह वो smooth file होता है smooth file से हम job को finish करने के लिए करते हैं ठीका उसके बाद अब हम जानते हैं parts of body फाइल की कौन-कौन से पार्ट है उसके बारे में किसको क्या बोलते हैं जैसे एक यह हुआ इसको handle बोलते हैं उसके बाद इसको face बोलते हैं उसके बाद यह जो उसके बाद यह single cut में है single cut flat file है face हो गया उसके बाद आप आईए टैंग बोलते हैं उसके बाद इसको बोलते हैं टैंग इसको बोलते हैं सोल्डर टैंग, हील और सोल्डर यह हो गया parts of मैने की file फाइल को किस part को क्या बोलते हैं अब हमको अपने job के अनुसार file को selection करना सबसे पहले कौन साथ job हम बनाते हैं उसके अनुसार file को select करेंगे और ले जाएंगे तो ज़्यादा तर हम अपने वर्क्सवफ में flat file का इस्तेमाल करते हैं जो की single cut way होता है उसको ज़्यादा तर इसको ज़्यादा तर इसके बाद